कोरोना वारिस की जंजागरिती को लेकर शहर की सड़के सुनसान दिखी लोगों ने घर में रहना ही पसंद किया तो वहीं वाडी में भी सड़के जो है पूरी तरह से सुनसान दिखी विरान दिखी और इस प्रकार से वाडी में भी लोगों ने पूरी तरह से सयोग करते वे वाडी परिसर के एक लाग से अधिक लोगों ने दिन भर ब्रेकडाउन कर जंता कर्फ्यू में हिस्सा लिया। सरीता यादव मंगला वागमारे ने इस मौके पर लिया। रविवार को वाडी शहर की हर गली में सन्नाटा रहा। ट्रांसपोर्ट से लेकर मार्केट पूरी तरह बंद रहा। पुलीस के अलावा सड़को पर कोई नहीं दिखाई दिया। दिन भर वाडी पुलीस के पी आयर राजोइंद्र पाठक दीपक पाठिल ने कड़ी सुरक्षा का बंदोबस्त कर रगाता जिससे सड़के सुन्सान पड़ी दिखाई दी। पेट्रोल पंप वो मेडिकल स्टोर्स खुले रहे। लेकिन लोगों का जनता करफ्यू को प्रतिसाद मिलने से पेट्रोल भरने कोई लोग नहीं गये। पंप खाली दिखाई दिये। वाडी नाका से लेकर आटवा मैल्ट तक सन्नाटा दिखाई दिया। शहर के भीतरी सड़के भी सुन्सान रही। कोरोना को हराने के लिए सभी लोग एक साथ आये। वाडी के चार पेट्रोल पंप के कर्मचारी दिन पर खाली बैठे रहे। लोगों ने घर में रहना ही ठीक समझा। पुलीस ने कड़ी महनत की जिनके पानी चाय की विवस्था, दवला मेटी ग्राम पंचायत, सदस्य प्रशांत केवट, पुर्व सदस्य सुनिल शेटी, पत्रकार विजय खवसे और सौरब पाटिल ने की। जनता का सहयोग मिलने से पुलीस ने भी आभार माना। वाडे का ट्रांसपोर्ट विवसाय पूरी तरह बंद रहा, ट्रक का आवागमन बंद रहा, शहर के सडकों पर सैक्लो ट्रक की कतारे लगी रही, मेडिकल पेट्रोल पंप शुरू रहे, सौ प्रतिशत वाडी में जनता कर्फ्यू रहा। पांच बजे लोगों ने अपने अपने घरों में ताली थाली व घंटी भजा कर धन्यवाद माना। लोगों ने कोरोना से लड़ने वाली सभी डॉक्टर्स, नर्सेस, आरोगी विभाग, पुलिस कर्मचारी, सरकारी अधिकारी, साफसफाई कर्मचारीों को धन्यवाद दिया। वाडी के लाइफस्टाइल टाउंचिप के लोगों ने भी थाली घंटी बजा कर शंखनात कर अधिकारी कर्मचारीों का धन्यवाद माना। वाडी के एक लाइफ से अधिक लोग अपने अपने ही घरों में रहे, दिन बर सड़के खाली रही, इन बी सियन के लिए वाडी से सुनल शेटी के साथ अभशेक पांसे की रिपोर्ट।